नमस्कार। 6 SEPTEMBER 2021 से 22 अक्टूबर 2021 तक ग्रहों में सेनापति मंगल शत्रु राशि स्थान कन्या राशि स्थान में चलायमान रहेंगे। 6 SEPTEMBER ही वो तारीख रहेगी जहां पर मंगल की स्थितियां सिंह राशि स्थान से निकलकर कन्या राशि स्थान में प्रवेश कर जाएगी। ग्रहों में राजा सूर्य की राशि से निकलकर जब मंगल कन्या राशि में प्रवेश करेंगे तो मेष राशि से लेकर मीन राशि तक के जातकों के लिए किस तरह के संभावित फलाफल के आधार सामने निकल कर आ सकते हैं, अगले कुछ मिनटों में हम ये चर्चा वृतांत आपके सम्मुख रखने का प्रयास करेंगे। विशेष बात यह है कि 22 SEPTEMBER 2021 तक बुध भी अपने ही मूल त्रिकोण में यानी कन्या राशि स्थान में चलायमान रहेंगे। मंगल और बुध के इस युति समागम को इतना बेहतर नहीं कहा जा सकता, किंतु विशेष बात यह है कि 17 SEPTEMBER 2021 के रात्रि अंतराल से ही जो सूर्यदेव की स्थितियां हैं वो भी कन्या राशि स्थान में प्रवेश कर जाएगी। सूर्यदेव और मंगल का ये जो युति संगत आधार सामने रहेगा, फलाफल के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण हो जाता है। मंगल भूमिसुत है, अग्नि कारक तत्व प्रदान ग्रह की स्थितियों के साथ में चलायमान रहते हैं। यदि आप आईटी फील्ड के साथ में जुड़े हुए व्यक्ति विशेष हैं, टेक्निकल फ्रेम के साथ में यदि आपके कामकाज की स्थितियां निरंतर चलायमान रहती है, आप ऐसे कार्य क्षेत्र में हैं जहां अनुशासन की आवश्यकताएं प्रतिदिन प्रतिक्षण लगातार चलायमान रहती है, और आप यदि ऐसे कार्य में हैं जहां पर औषध विज्ञान की स्थितियां साथ में जुड़ी हुई हो, मेडिकल संबंधी फील्ड की अप्रोच निरंतर साथ में चलायमान रहे, आप स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी हैं, तब भी मंगल का ये परिवर्तन संकेतों के माध्यम से काफ़ी कुछ सामने रख रहा है। जब भी व्यक्ति अपने कर्म की परिभाषाओं को आगे बढ़ाता है तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वो किस दिशा में चलने की शुरुआत कर रहा है, कितनी ऊर्जा उसके साथ में है, और ये ऊर्जा निरंतर गति के साथ में चलते हुए यदि उसे लक्ष्य की तरफ लेकर जाती है तो फिर सफलता नामक शब्द ऐसे व्यक्तित्व के साथ में जुड़ता चला जाता है। तो जो ये प्रभाव ग्रहों में सेनापति का SEPTEMBER और कमोबेश अक्टूबर के महीने में रहने वाला होगा, इसमें एक महत्वपूर्ण बात ये भी हो जाती है कि जब तक मंगल और बुध का युति संगत आधार रहेगा, देखिए शत्रुवत आधार यहाँ पर निर्मित है दोनों ही ग्रहों का, क्योंकि एक मानसिक चेतना के अधिपति तो वहीं मंगल ग्रहों में सेनापति। सेनापति की स्थितियां वो जो कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखे, और मानसिक चेतना के अधिपति बुध की स्थितियां वो जो कि हमेशा एक फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच को सामने रखने वाली रहे। एक पारे की प्रकृति का ग्रह है तो दूसरा अग्नि तत्व प्रदानक ग्रहीय आधार।
तो यहाँ पर बुध की जो पोजीशन है वो कम्युनिकेशन के साथ में जुड़ी हुई है और मंगल की जो स्थितियां हैं वो टेक्निकल फ्रेम के साथ में और अधिक वरद हस्त देने वाली होती है। तो आप यदि communication plus technology plus innovation plus creative field के साथ में जुड़े हुए व्यक्ति विशेष हैं तो ये जो 22 SEPTEMBER तक का समय रहेगा ये और ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। और वहीं 17 SEPTEMBER से लेकर जो ये 17 अक्टूबर तक का अंतराल सूर्य देव के साथ में मंगल का चलायमान आधार पर रहेगा, फलाफल के दृष्टिकोण से इसको भी समझना आवश्यक है। हम इस पूरे ही सिरे को तीन स्थितियों में विभक्त करके देखने वाले होंगे। एक तो जो ये 6 SEPTEMBER से लेकर 22 SEPTEMBER तक का समय अंतराल है, इसके मध्य अंतराल में जो 17 SEPTEMBER से 17 अक्टूबर तक की स्थितियां और फिर जो 22 अक्टूबर का रात्रि अंतराल का आधार रहेगा, ये भी एक प्रमुख स्तर की गतिविधियों को निक्षेपित करता है। तो हम शुरुआत करते हैं मंगल प्रधान राशि के जातकों के लिए इस चर्चा की। मंगल की स्थितियां षष्ठ भाव के साथ में जुड़ी रहेगी और पुनः मंगल और बुध का यहाँ जो शत्रुवत आधार है वो निर्मित रहेगा। त्वचा से संबंधित जो भी रोग रहते हैं उनसे आपको यहाँ पुनः सावधान रहने की आवश्यकताएं। निवेदन करना चाहूँगा कि 22 अक्टूबर 2021 तक किसी भी तरीके की ऋण संबंधी स्थितियों से आप दूर रहने का पूरा पूरा प्रयास यहाँ पर ज़रूर कीजिएगा। मंगल व्यक्ति को ऐसी तीव्रता देने वाले होते हैं जहां कई बार व्यक्ति ऋण की ओर चला जाता है, जहां आसान गली की स्थितियां नजर आई व्यक्ति वहां बढ़ गया तो कई बार दुविधाएं निकल कर आती है, उससे यहां आप सावधान रहिएगा। हालांकि एक्सपोर्ट संबंधी कोई भी कामकाज है, फार्मास्यूटिकल संबंधी कोई भी कार्य विशेष क्षेत्र है, ऐसा कार्य जो कि आईटी फील्ड के साथ में जोड़कर व्यक्ति को एक अलग तरीके की ख्याति देने वाला होता है, वहां पर भी जो ये मंगल का परिवर्तन है आपके लिए विशेष स्थितियों को लेकर आ रहा है। जहां मन के भीतर कोई भी द्वंद्व रहे उससे आज़ाद होकर चलने की आवश्यकता है। आप एक दिन सुबह उठते हैं, लगता है कि निर्णय में कंफ्यूजन है, उस दिन रुक जाना अच्छा है। उस दिन अपनी किसी भी सोच को बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाने से आप बचिएगा। किंतु ये निवेदन करना चाहेंगे कि जो ये 17 SEPTEMBER से लेकर 22 अक्टूबर तक का पूरा ही समय अंतराल रहेगा, यात्रा संबंधी कोई भी कामकाज त्वरित गति के साथ में निकल कर आते हैं, वहां रिएक्टिव होकर बचने की पूरी पूरी आपको आवश्यकताएं रहने वाली होंगी। इसी के साथ शत्रु यहाँ हावी नहीं हो पाएंगे, किंतु जो उनके द्वारा बातें कही गई है वो सबकॉन्शियस माइंड के अंदर आपको डिस्टर्ब करने वाली हो सकती है। इस बात को आप स्मृतियों में रखें और इसी के साथ में ये भी निवेदन आपसे करना चाहेंगे कि जब भी आप किसी डिसाइसिव मीटिंग की तरफ हों, इंटरव्यू की ओर जा रहे हों, इस पूरे ही अवधि क्रम में आपको अपने होमवर्क की अप्रोच बहुत अच्छे से अपने साथ में रखनी चाहिए।
नौकरी पेशा जीवन के अंदर ओवर एग्रेसिव होने से आप जितना संभलते हैं, मंगल प्रधान राशि के जातकों के लिए मंगल का ये परिवर्तन वैसे ही बेहतर आधार देता चला जाएगा। कुल जमा जोड़ मेष राशि के लिए ये परिवर्तन ठीक ठाक कहा जा सकता है। वहीं वृषभ राशि की यदि हम चर्चा करें, आप देखिएगा कि बुध अपने मूल त्रिकोण के साथ में मंगल भले ही शत्रुवत आधार को अब निर्मित कर रहे हों, ये एक अलग अप्रोच, किंतु इससे हटकर हम देखें शेयर मार्केट के अंदर यदि आपके सामने त्वरित गति से कोई भी कैलकुलेशन निकल कर आती है और आपको ये लगने लगता है कि इस कैलकुलेशन के साथ में चलते हुए हमको किसी भी निवेश की ओर जाना चाहिए, तो वहां और रुकने और घबराने की आवश्यकताएं दूर दूर तक भी नहीं है। दूसरे आधार पर आप ये भी देखिए कि क्षमताओं के साथ में जुड़े हुए जो भी कामकाज हैं वहां निर्बाध गति से बढ़ना आपके लिए आवश्यक रहेगा। संतान पक्ष के साथ में कॉन्ट्राडिक्शन से बचिएगा। आप रियल एस्टेट संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े हुए व्यक्ति हैं, कमीशनिंग संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े हुए व्यक्ति हैं, मंगल कई बार सिचुएशनल अवेयरनेस के अंदर और सिचुएशनल फ्लेक्सिबिलिटी के अंदर कमी लेकर आने वाले होते हैं। वहां से जितना आप खुद को संभालेंगे और किसी भी कामकाज की ओर जाने से पहले ये मूल मंत्र अपने साथ में रखने वाले होंगे कि आज हमको फ्लेक्सिबिलिटी के साथ में चलना है या कोई भी व्यक्ति कुछ भी कह रहा है उसको सुनकर अंगीकार करके आगे बढ़ना है, तो आप देखिएगा एक अलग तरीके की सूझ और बूझ आपके साथ में मौजूद रहने वाली होगी। सर्वांगीण लाभ की ओर बढ़ने से ज्यादा अच्छा है कि एक लक्ष्य की ओर चलते हुए अपने संधान को पूरे तरीके से वहीं पर रखें। यहां से ये हासिल कर जाएं, वहां से वो हासिल कर जाएं, इससे पूर्णतया हम मुक्त हैं। हम जो एक कार्य को अपने साथ में लेकर चले हैं वही जीवन का एक प्रमुख आधार है। इस मूल मंत्र को आप अपने साथ में जरूर रखिएगा। तो वहीं पर रिसर्च संबंधी कामकाज में बेटरमेंट की अप्रोच आपके लिए लगातार बनी रहने वाली रहेगी। वहीं हम बढ़ते हैं बुध प्रधान मिथुन राशि की ओर, तो देखिएगा चतुर्थ भावस्थ भूमि सुत की स्थितियां यानी मंगल की स्थितियां जब कर्म भाव को देखने वाली होगी तो यहाँ जो भी भूमि से संबंधित कामकाज अटके हुए थे, आपका किसी भी कार्य के अंदर कमीशन संबंधी बेस अटका हुआ था, वहां एक बेटरमेंट निकल कर आ सकता है। किंतु प्रमुख तौर पर यह याद रखिएगा कि माता के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी सी चिंताएं सामने सताने वाली हो सकती हैं। ये एक दृष्टिकोण है जिसको समझने की आवश्यकताएं रहेंगी। वहीं पर जो भी कार्य सर्विस इंडस्ट्री के साथ में जुड़े होते हैं वहां पर आपका जो दृष्टिकोण है वो देखते हुए बनेगा। जो कार्य आपने हाथ में ले लिया उसमें दो दिन की शुरुआती कंसिस्टेंसी आपने रख ली, तो जब तक वो कार्य अपनी संपूर्णता की ओर नहीं होता तब तक आप उसके साथ में संलग्न रहने वाले व्यक्ति रहेंगे। और वहीं पर मिथुन राशि के जातकों से ये भी हम निवेदन करना चाहेंगे कि मंगल की चौथी दृष्टि यहाँ गृहस्थ भाव के साथ में जुड़ी रहेगी, तो उस अप्रोच के साथ में आप पूर्णतया रिएक्टिव होने से बचिएगा। सेल्फ जस्टिफिकेशन की अप्रोच को अपनाने से बचने का प्रयास कीजिएगा।
मैं ही सही हूं, ये क्या जानते हैं, हम इस कामकाज के अंदर कितने जुटे हुए हैं, कैसे इनको समय दे दें, ये सारी ही सेल्फ जस्टिफिकेशन की अप्रोच है। उससे आप आज़ाद होकर चलते हैं तो इस समय का और अच्छे से बेनिफिट उठा पाएंगे। निवेदन करूंगा कि पिता के साथ किसी भी कामकाज में है तो वहाँ पर डोमिनेट करने से आपको बचना चाहिए। जितना समझने के आधार में आप चलेंगे उतनी बेटरमेंट की अप्रोच स्वयं के साथ में आप जोड़ते चले जाएंगे। और वहीं ये भी याद रखा जाना आवश्यक है कि बिजनेस पार्टनरशिप में आप चल रहे थे, आपको लगने लगता है कि हम ही सारा कामकाज संभाल रहे हैं, अगले व्यक्ति ने अपने समय की कीमत को यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं जोड़ा है। इस स्थिति से और इस बोध से भी मुक्त होने की आवश्यकताएं आपको रहेंगी। आप अगले व्यक्ति की मनोस्थिति को और उसकी सिचुएशन को समझकर ही व्यापारिक साझेदारियों में कोई भी निर्णय लीजिएगा। वहीं चंद्रमा प्रधान कर्क राशि के जातकों के लिए यदि हम चर्चा करते हैं तो एक जो महत्वपूर्ण बात यहाँ आपके लिए निकल कर आती है वो ये कि पराक्रम भावस्थ मंगल की स्थितियां आपके लिए यहाँ भाग्य के सरोकार को साथ में जोड़ेगी। आप लंबे समय से आईटी फील्ड संबंधी किसी भी क्षेत्र विशेष के अंदर, भले ही वो मशीन लर्निंग की कोई भी विधा हो गई, एडवांस टेक्नोलॉजी से संबंधित कोई भी कामकाज हो गया, मेडिकल फील्ड के अंदर भी आप कुछ नया सीखने की हदों के साथ में लोगों के सम्मुख आना चाहते हैं, तब भी ये स्मृतियों में रखा जाए कि भले ही शत्रु राशि स्थान में चलायमान हो मंगल, किंतु आपकी ऊर्जा के अंदर वो कमी नहीं आने देते, आपके लिए पराक्रम में वृद्धि रहेगी। ये भी महत्वपूर्ण बात है कि जिस तरह से बृहस्पति पंचम भाव में कारक भाव की हानि नहीं करते, मंगल पराक्रम के अंदर कारक भाव की हानि करने वाले नहीं होते। इसलिए एक बेहतरी की अप्रोच यहाँ साथ में है। आप किसी भी परिवर्तन की ओर जाना चाहते हैं, कंफर्ट जोन के घेरों को तोड़कर आगे बढ़ना चाहते हैं, तब भी आत्मविश्वास, भीतर की स्थितियां, पूर्ववत अनुभव, वो सब कुछ आपके साथ लगातार चलायमान रहने वाले रहेंगे। और वहीं बुध की जो ये पोजीशन बनी हुई है, आप यदि communication plus technology plus innovation संबंधी कामकाज के साथ में हस्तक्षेप रखने वाले व्यक्ति हैं, तब भी इस समय को बेहतर कहा जा सकता है। आपकी ऊर्जा निरंतर साथ में चलायमान रहेगी। चंद्रमा प्रधान राशि के जातक जो बारंबार भावुकता की वजह से डिस्टर्बेंसेस को फील करने वाले होते हैं, उस स्थिति से भी आप मुक्त होकर चलायमान होंगे। किंतु किसी भी तरीके का ऋण देने और लेने से आपको यहाँ पर बचना चाहिए। ये भी एक निवेदन। छोटी-छोटी यात्रा संबंधी कामकाज आपके लिए बेनिफिट की अप्रोच को लेकर आ रहे हैं, किंतु मंगल और बुध की स्थितियां पराक्रम भावस्थ आधार में 22 SEPTEMBER तक बेहतर नहीं कही जा सकती। भाइयों के साथ में किसी भी तरीके का विद्रोह चल रहा है या वो विद्रोह अंतरतम के अंदर अभी जन्म ले रहा है गृहस्थ की वजह से, किसी और व्यक्ति विशेष की वजह से, वहां थोड़ा सा संभल कर आपको यहाँ चलना चाहिए। प्रबंधन संबंधी कामकाज में यह समय विशेष आपके लिए एक आधारभूत तथ्यात्मक स्थितियों को लेकर आने वाला रहेगा।
वहीं सूर्य प्रधान सिंह राशि के जातकों के लिए यदि इस चर्चा को आगे बढ़ाया जाए तो आप सबसे पहले ये देखिएगा कि वाणी पर जितना नियंत्रण आप रखते हैं उतना बेहतर है। कहाँ, क्या, कैसे, किस तरह से कहना है, कितना सुनना है और सुनकर समझकर किस तरह से अपनी बात को निर्णायक मौके पे एक वाक्य के अंदर रखना है, ये ताकत आप अपने साथ में लेकर रखिएगा। और यदि वाणी संबंधित स्थितियां बिगाड़ की ओर जाती है तो आप देखें मंगल की जो सातवीं दृष्टि अष्टम भाव पर है वो आपके लिए हिडन प्रॉब्लम्स को खड़ी कर सकती है। परिवार के अंदर कोई व्यक्ति विद्रोही था जो अभी तक शांत चल रहा था, वो एक छोटी सी बात से रिएक्ट होता है और परेशानियां निकल कर आती है, तो ये दुविधाओं भरा काम है। व्यक्ति जब तक घर से संतुष्ट नहीं है, बाहर उस स्तर की परफॉर्मेंस नहीं दे सकता जैसा वो चाहता है। इस बात को भीतर तक समझने की आवश्यकताएं रहेंगी, किंतु ये बात ज़रूर है कि अटका हुआ और रुपया और पैसा जो लंबे समय से आपके लिए एक तरह से परेशानी का सबब बना हुआ था, आपके रोटेशन के अंदर प्रॉब्लम थी, वहां बेटरमेंट की अप्रोच सम्मुख निकल कर आने वाली हो सकती है। ये एक बेहतरी आपके साथ में रहेगी। वक्ता संबंधी श्रेणी में आप आते हैं, आपकी ऊर्जा और आपका जोश खरोश देखते हुए बनता है। और वहीं मंगल की इन स्थितियों के साथ मैं निवेदन करना चाहूंगा कि जब सूर्य का आधार साथ में रहेगा, यानी जो ये 17 SEPTEMBER के बाद का अंतराल है, यहाँ से लगभग एक महीने के लिए सूर्य के कन्या राशि के संक्रांति क्रम के साथ में चलते हुए आप अधिकार पूर्वक किसी भी कामकाज के अंदर जाना चाहते हैं, बेटरमेंट रहेगा। आपने लंबे समय तक किसी भी क्षेत्र में जाने की रिसर्च की है, आपने खुद को एक्सप्लोर किया है, अब लोग भले ही डिस्ट्रैक्ट कर रहे हों, नकारात्मक कर रहे हों, किंतु आप पूर्णतया मन के भीतर सकारात्मक हैं कि जिस कार्य की ओर हम जा रहे हैं, हमारा अनुभव है, हमारी जो कैलकुलेशन है एक नए बेस को दर्शाने वाली होती है। यकीन मानिए आप बिल्कुल सही रास्ते की ओर हैं। भूगर्भीय व्यवस्थाओं के अध्ययन के साथ में चलते हुए व्यक्ति विशेष के लिए यह समय बेहतर है। तो वहीं IT field के साथ में आपका जुड़ाव है, जॉब के अंदर आप हैं और लंबे समय से मानस पटल में ये स्थितियां थी कि खुद को अपडेट और अपग्रेड करने के लिए किसी भी शॉर्ट टर्म कोर्स की ओर जाना है, तो वहां पर भी आप अपनी गति को आगे बढ़ाने वाले हो सकते हैं। संतान पक्ष के साथ में, क्योंकि मंगल की चौथी दृष्टि पंचम भाव पर है, ऐसी प्रवृत्तियों से आपको बचने का प्रयास करना चाहिए जो उनके साथ में रिएक्शंस को लेकर आने वाली हो। हालांकि शेयर मार्केट के अंदर लंबे समय का कोई भी निवेश आप करना चाहते हैं, आपने गणनाओं के बूते अपने जीवन के समय को आगे बढ़ाया है, तो ये अंतराल स्पेसिफिक लेवल के ऊपर आपको बेटरमेंट की ओर लेकर जाने वाला रहेगा। उस निर्णय को निर्बाध गति के साथ में आप अपने जीवन में अपनाने का कार्य कर सकते हैं। तो वहीं हम यहाँ आगे चलायमान होते हैं कन्या राशि के जातकों के लिए। संभावित स्तर के ऊपर यह समय अति आत्मविश्वास के आधार को लेकर आ रहा है, जिसको हम कतई सही नहीं मानते। आत्मविश्वास सही है, किंतु अति आत्मविश्वास आया वो व्यक्ति के कार्यों को कई बार बिगाड़ता है। आप वर्षों से एक ही कार्य करते आए हैं, मालूम है कि ये कार्य इसी तरह से होगा, किंतु आप वहीं ओवर कॉन्फिडेंस में आ जाते हैं, ये कार्य किसी के भरोसे छोड़ देते हैं, वहीं से नेगेटिविटी निकल कर आती है, क्योंकि मंगल और बुध राशि स्थान के साथ में चलायमान रहेंगे। वैसे भी बुध प्रधान राशि के जातकों की एक्सेप्टेबिलिटी का जो लेवल है वो हायर पोजीशन के साथ में रहता है। इसी वजह से आप यहाँ पर थोड़ा सा स्वयं को संभालिएगा, ये ध्यान रखिएगा कि अवचेतन के अंदर जो जो यहाँ आपके भीतर फीड होता चला जा रहा है वो इंस्टेंट बेसिस के ऊपर काम भी आने वाला रहेगा। भूमि संबंधित कामकाज में बेहतरी के आधार हैं। माता के स्वास्थ्य को लेकर यहाँ ख्याल रखिएगा। व्यापारिक जीवन के अंदर जहां पर भी आप कंफ्यूज होते हैं वहां थोड़ा सा रुकना, अनुभवों का सहारा लेना, जीवन के जो भी परामर्श ज़्यादा रहे हैं उनसे चर्चा करके आगे बढ़ना ज़्यादा बेहतर है। ये एक निवेदन आपसे हम यहाँ पर करना चाहेंगे। तो वहीं आप ये भी देखिएगा कि जो भी कामकाज यहाँ पर रिसर्च के फील्ड के साथ में जुड़े होते हैं, और हम यहाँ कन्वेंशनल रिसर्च की बात नहीं कर रहे हैं, आप किसी भी क्षेत्र में है, व्यापार में है, आपको लगता है कि ये करके ये बेनिफिट उठाया जा सकता है और हम यहाँ कुछ नया सीखने की ओर जाते हैं, इस समय वहाँ वस्तुतः आपको बहुत ज़्यादा सहयोग देने वाला रहेगा। जो निर्णायक मौकों के ऊपर आत्मविश्वास की स्थितियां होती है, एक ऐसी मीटिंग है जहां कोई भी व्यक्ति उच्च अधिकारियों के सामने बोलने की हिम्मत नहीं दिखा पा रहा है, वहां आपके भीतर का जो आधार है वो ये कहता है कि हमको अपनी बात रखनी है, आगे की जो स्थितियां होगी उसको संभालेंगे, किंतु आज यदि बात नहीं रखी तो एक बहुत बड़ा रिग्रेट अपने मन में रखेंगे। वहां पर आपको बहुत ज्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है, अपनी बात को रखने की ओर जरूर जाएं। वहां सीमित शब्दों के अंदर अनुशासित रहकर जो बात आप रखने वाले होंगे उसका आधार भी अलग तरीके से निकल कर सामने आएगा। गृहस्थ के साथ में यहाँ पर एक मोटिवेशन के लेवल को उनके लिए बनाकर रखिएगा। उनके कामकाजी जीवन के अंदर उनको लगता है कि निराशाएं हावी है या कुछ भी हो नहीं पा रहा है, बारंबार ऑफिस की ओर से प्रेशर आ रहा है, ये महती जिम्मेदारी आपकी बनती है कि आप उनको लगातार मोटिवेट करें। जब व्यक्ति रात को सोता है तो कई बार निराशाओं के साथ में होता है, किंतु उगते हुए सूर्य के साथ में नव उम्मीद उसके साथ में होती है। और ये ही प्रकृति का सबसे बड़ा साधन है। जब आप सूर्य के सामने पूरे तरीके से नतमस्तक हैं और उस ऊर्जा को अपने भीतर ग्रहण करने को आतुर हैं, तो जीवन वहीं से परिवर्तित होने की शुरुआत करता है। और ये आधार आपके साथ में बना हुआ है, जहां कंफ्यूजन नामक शब्द को दूर हटाया, मानस पटल के ऊपर स्पष्टता आई, वहां संभावनाओं का सूर्योदय लगातार आपके साथ में रहने वाला रहेगा। तो वहीं हम चलते हैं तुला राशि के जातकों की ओर। आप ये देखिएगा कि ढैया के अंतराल के साथ में आप चलायमान है। सबसे पहले निवेदन करना चाहूंगा कि हनुमंत उपासना को अपने जीवन का आधार यहाँ पर आप बनाकर रखिएगा।
मंगल की ये स्थितियां विदेश संबंधी कामकाज के अंदर शुरुआती स्तर पर थोड़े से डिस्टर्बेंसेस आपको देने वाली हो सकती है, उससे आपको संभलना होगा। किंतु यहाँ ये महत्वपूर्ण बात है कि आप किसी भी चेंज की ओर जाना चाहते हैं, कंफर्ट जोन नामक घेरे को तोड़ना चाहते हैं, वहां से व्यवस्थित स्थितियां आपके लिए निकल कर आने वाली होंगी। पराक्रम में वृद्धि रहेगी। जहां लोग आपको टोकने की ओर चल रहे थे, जहां लोग व्यवस्थित तौर पर आपके लिए व्यवधान उपलब्ध करवा रहे थे, वहां आप स्वयं के लिए उपलब्ध होकर ये बताने वाले होंगे कि अब रफ्तार अलग तरीके से हमारे साथ में रहने वाली है। और इसी के साथ तुला राशि के जातकों के लिए एक महत्वपूर्ण बात और निकल कर आती है कि आप अपने लिए आत्मविश्वास का केंद्र बिंदु यहाँ 17 SEPTEMBER के बाद में साथ में पाने वाले होंगे। हालांकि अनिद्रा संबंधित स्थितियां परेशान कर सकती हैं, भाइयों के साथ में संबंधों से आपको संभलने की आवश्यकताएं रहेंगी। और वहीं पर बिजनेस पार्टनरशिप के साथ कोई भी नई शुरुआत करना चाह रहे थे, निवेदन है कि यहाँ थोड़ा सा रुक कर चलने का प्रयास कीजिएगा। बैंकिंग इंडस्ट्री संबंधी कामकाज हो गया या फिर कोई भी कार्य जो कि यहाँ पर कमीशन संबंधी बेस के साथ में जुड़ा होता है, आपको निरंतर प्रयास करने होंगे। इन प्रयासों के साथ में कहीं पर भी ये नहीं सोचें कि 22 अक्टूबर तक कोई बहुत बड़ी सफलता सामने निकल कर आ जाएगी। ये मूल मंत्र अपने साथ बनाकर रखें। मेडिकल फील्ड के साथ में जुड़ाव है, भाग दौड़ है, किंतु भाग दौड़ के साथ में बेटर एस्पेक्ट भी आपके साथ में बने रहने वाले होंगे। वहीं वृश्चिक राशि के जातकों के लिए यदि हम चर्चा करते हैं तो सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि होती चली जाएगी। पापी ग्रहों का आधार जब भी एकादश भाव के साथ में बनता है, और बुध की विशेष स्थिति यह है कि जिस ग्रह के साथ में चलायमान हुए उनकी प्रकृति को अपनाने वाले हो जाते हैं। इसी वजह से यहाँ आपके लिए क्षमताओं का एक उदय निकल कर आ रहा है, यहाँ पारिवारिक जनों का सहयोग निकल कर आ रहा है। मंगल प्रधान राशि के जातकों के लिए तकनीक संबंधी क्षेत्र विशेष के अंदर परिवर्तन के आधारभूत तथ्यात्मक स्थितियों को साथ में लेकर चलना बेटर रहेगा। आप किसी भी यात्रा जनित कामकाज के साथ में जीवन को जोड़ना चाहते हैं, वहां पर गंतव्यशील हो सकते हैं। और इसी के साथ में अनुशासन नामक शब्द के ऊपर जब व्यक्तिगत जीवन में हम स्वयं शासन स्थापित करते हैं तो आप देखिएगा उस जीवन की रंगत, उस व्यक्तित्व की आभा अलग तरीके से निकल कर आती है और आपके लिए वो ही प्रवृत्तियां यहाँ सामने रहने वाली रहेंगी। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए यहाँ एग्रीकल्चर संबंधी कामकाज में नई शुरुआत के आधार बने रहने वाले होंगे। और वहीं पर जो कामकाज में मान और सम्मान निकल कर आता है वो अधिकता में है, किंतु वो आकंठ, वो घमंड साथ में लेकर नहीं आए, वो ईगो की पोजीशंस को लगातार बढ़ाने वाला नहीं हो। ये करबद्ध निवेदन आपसे हम करना चाहेंगे। और वहीं पर जो धनागमन संबंधी स्थितियां हैं वो आकस्मिक तौर के ऊपर सामने निकल कर आ सकती है। कई बार मौके आते हैं और कई बार मौके आकर निकल जाते हैं। वो व्यक्ति जो कर्मशील है, वो व्यक्ति जो भाग्य के साथ में जुड़कर अपने कर्म को देख रहा है, वो व्यक्ति जो अवसरों की तलाश के अंदर अपनी तैयारियों के साथ में है, वो ऐसे मौकों को जीवन के अंदर अपनाने वाला होता है और वो ही आधार आपके साथ में रहने वाला यहाँ पर रहेगा। वहीं बृहस्पति प्रधान धनु राशि के जातकों के लिए हम यदि इस चर्चा को आगे बढ़ाएं तो लंबे समय बाद कोई भी इंटरव्यू कॉल सामने आया है, आप चार से पांच राउंड के इंटरव्यू दे चुके हैं, अगले राउंड की ओर जाने की तैयारी के अंदर हैं। ये समय अति आत्मविश्वास को दूर हटाकर आत्मविश्वास की श्रेणीबद्ध स्थितियों को आपके साथ में रखने वाला रहेगा। और वहीं पर जो यहाँ पर सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज है, स्वयं के लिए किसी भी पोजीशन को एड ऑन करना चाहते हैं, वहाँ पर भी आप बहुत बेहतर करने वाले होंगे। एजुकेशन की लाइफ के अंदर ये टाइम पूरे तरीके से सपोर्टिव बेस को क्रिएट करने वाला है। और वहीं संतान पक्ष के जीवन को लेकर जो चिंताएं बनी हुई थी, वो चिंताएं किस वजह से है, ये कारण सामने आ जाता है तो व्यक्ति काफ़ी हद तक व्यवस्थित होता चला जाता है और समाधान की स्थितियों को अपने साथ में देखता है। वो ही बेस आपके लिए क्रिएट रहने वाले रहेंगे। धनु राशि के जातकों से यहाँ पर हमारा निवेदन है कि आप यहाँ प्रबंधन संबंधी कामकाज में और अधिक तीव्रता बताते हुए चलते चले जाइएगा। कहीं पर भी चिंतित और विचलित होने की आवश्यकताएं दूर दूर तक भी आपके लिए रहने वाली नहीं है। और वहीं ये मूल मंत्र अपने साथ में बनाकर रखिएगा कि जो कामकाज हाथ में ले लिया है वो स्वयं ही जब तक पूर्णता की ओर नहीं पहुंचाएंगे तब तक वो रोकने वाले नहीं होंगे। किसी के भी भरोसे कोई भी कार्य छोड़ने से आपको बचना चाहिए। वहीं मकर राशि के जातकों से यदि हम चर्चाओं के साथ में आगे बढ़ाते हैं तो भाग्य का सहयोग उस स्तर पर नहीं रहेगा जैसा आप चाहते हैं। आध्यात्मिक चिंतन जो अभी-अभी विकसित हुआ था उसमें पुनः कमी सामने निकल कर आ सकती है, उससे भी संभलने की आवश्यकताएं आपको रहेंगी। ये निवेदन आपसे हम यहाँ पर करना चाहेंगे कि ऋण संबंधी स्थितियों में यदि आप फॉर श्योर हैं और बढ़ना चाहते हैं तो वहाँ पर अपनी कदम ताल को आगे बढ़ाने वाले हो सकते हैं। चिंतित होने की आवश्यकताएं बिल्कुल भी नहीं है। व्यय यहाँ लगातार निकल कर आएंगे, किंतु व्यय की शक्ल जहां निवेश के अंदर हो गई आपके लिए बेहतरी साथ ही साथ में बनी रहने वाली होगी। निर्णायक मौकों के ऊपर आपका पराक्रम आपके साथ में है। साहस की स्थितियां, पुरुषार्थ की स्थितियां जब व्यक्तिगत जीवन के अंदर अपने आधार को रचाकर और बसाकर चल रही हो तो फिर वहां रुकने की गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं रह जाती। नवम भावस्थ मंगल की स्थितियां आपके लिए यहाँ सारगर्भित आधार के ऊपर बेटरमेंट की अप्रोच को क्रिएट करती चली जा रही है। और वहीं पर ये निवेदन है कि आप यदि इस अवधि के अंदर जो भी मंगलवार और शनिवार की स्थितियां आती है, सुंदरकांड का पाठ, संकट मोचन हनुमान अष्टक का पाठ करते हैं तो अपने आत्मिक बल के अंदर और ज़्यादा वृद्धि करते चले जाएंगे। मेडिकल फील्ड संबंधी महानुभावों के लिए ये समय आगे की प्लानिंग का है, भाग दौड़ को आगे बढ़ाने का है, जिसको साथ में आप लेकर चलते चले जाइएगा।
वहीं कुंभ राशि, प्रथमतया निवेदन करना चाहूँगा कि यात्रा संबंधी स्थितियों में बहुत ज़्यादा संभल कर चलिएगा और इसी के साथ में जो भी रिसर्च संबंधी कामकाज की अप्रोच है वहाँ आपकी कॉन्शियसनेस को एक तरह से और बढ़ोतरी मिलती चली जाएगी। मेटल संबंधी कामकाज में किसी भी महत्वपूर्ण निवेश की स्थितियों की ओर जाने से पहले बहुत ज़्यादा आपको संभलने का प्रयास करना चाहिए। यहाँ पर ये याद रखा जाए कि वाणी बने हुए काम बिगाड़ सकती है, तो जब भी कोई थ्रेशोल्ड के ऊपर हो आपसे वर्किंग एग्जीक्यूशन में, वहाँ पर भी संभलने की आवश्यकताएं आपको रहेंगी। और इसी के साथ में सर्वांगीण लाभ की गतिविधियां लगातार बढ़ती चली जा रही हैं आपके लिए, किंतु अवचेतन के अंदर भय व्याप्त रहेंगे जिनसे आपको दूर होने की आवश्यकताएं हैं। कोई इंटरव्यू कॉल बहुत लंबे समय बाद आया है और आप एक ओहदे के ऊपर रहे हैं, यहाँ समझौते करने पड़ रहे हैं, चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। ऐसी स्थितियों को अपने साथ में जोड़ने का प्रयास आप ज़रूर कीजिएगा, भले ही कॉम्प्रोमाइज़ के साथ में चलना पड़े। गृहस्थ जीवन के साथ में करबद्ध होकर निवेदन करूंगा कि रिएक्टिव होने से बचें। किसी रिलेशन में आप चल रहे हैं तब भी ये याद रखें कि अपने सेल्फ जस्टिफिकेशन के प्रोसेस को दूर हटाकर अगले व्यक्ति के मंतव्य से स्वयं को जरूर जोड़ें, वो किस परिस्थिति के अंदर हैं उसके साथ में जुड़ना ज़्यादा बेहतर है। तो वहीं मीन राशि के जातकों के लिए इस चर्चा को आगे बढ़ाया जाए तो यहाँ आपके आत्मविश्वास की स्थितियां भरसक तरीके से साथ में बनी रहने वाली होंगी। मंगल आपके भीतर की ऊर्जा को व्यापारिक जीवन के साथ में जागृत कर रहे हैं। नौकरी पेशा जीवन में भी जिन लोगों का सहयोग नहीं था वो बना रहेगा। जो काम लंबे समय से अटकाव की ओर थे वो पूर्णता की ओर जाने की संभावित प्रवृत्तियों को दर्शाते हैं। किंतु गृहस्थ के साथ में आप अपने संबंधों को संभालें। आप टेक्निकल फील्ड के साथ में एजुकेशन की पॉसिबिलिटीज़ को एक्सप्लोर कर रहे हैं तब भी ये ध्यान रखिएगा कि वहाँ पर जो निर्णय ले लिया है उससे अब हम रोकने वाले नहीं रहेंगे, निर्बाध गति के साथ में आगे बढ़ते चले जाएंगे। और वहीं बिजनेस पार्टनरशिप में कोई भी बड़ा निर्णय लेने से आपको बचना चाहिए। और इसी के साथ में जो इच्छा शक्ति के भाव हैं वो लगातार दूसरे लोगों को भी मोटिवेट करने वाले रहेंगे। प्रमुख स्तर के ऊपर आज हमने स्टूडियो से बाहर निकलकर ये चर्चा जो मंगल परिवर्तन के साथ में है, आपके साथ प्रकृति जनित आधार के साथ में रखी है। यही जीवन का परिवर्तन है, यही हम सभी का लक्ष्य है। नए को अपनाना, अपनाकर उसे आत्मसात करना, आत्मसात कर कर जीवन को एक नए स्तर के साथ में देखना, जो मिलता है उसके साथ में हम कितने सहज हैं और जो मिलने के बाद में आकंठ आता है उससे हम कितना दूर हैं। ये मूल मंत्र जब भी व्यक्ति अपने जीवन में अपनाता है तो वो प्रकृति की खुशबू को अपने भीतर समाहित करने वाला होता है। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ बारंबार आप सभी के सम्मुख हाजिर और उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।